दोस्तों, प्लम्स जिसे आप और हम आलूबुखारा के नाम से जानते हैं, यह मुक्त कणों के हानिकारक प्रभावों को कम करते हैं और गठिया, अस्थमा, कैंसर और हृदय रोग जैसी समस्याओं का निदान करने में हमारी बेहद मदद करते हैं। इस फल में उपस्थित एंटीऑक्सीडेंट शरीर को हानिकारक प्रभावों से बचाते हैं। इस फल में जैक्सैंथिन आहार कैरोटीनोइड मौजूद होता है, जो मुख्य रूप से रेटिना में प्रकाश को अवशोषित करता है और पराबैंगनी विकिरण से आंखों की रक्षा करता है। स्वादिष्ट आलूबुखारा पोषक तत्वों से भरपूर होता है, जिसके स्वास्थ्य लाभों या फायदों के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, शरीर में आयरन की कमी को पूरा करने के लिए आलूबुखारा एक अच्छा विकल्प हो सकता है। यह शरीर में लोहे के अवशोषण में मदद करते हैं, जो कि इसमें उपस्थित विटामिन सी के कारण होता है। लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण के लिए आयरन की बहुत अधिक आवश्यकता होती है, जिसकी कमी को आलूबुखारा के नियमित सेवन से पूरा किया जा सकता है। यह शरीर में रक्त परिसंचरण को मजबूती प्रदान करने में सहायक होता है, जिससे शरीर की कोशिकाओं का अच्छा विकास और शरीर के संपूर्ण स्वास्थ्य पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। यदि आपको ऐसा लगे कि आपके शरीर में खून की कमी हो सकती है, तो इस प्राकृतिक उपचार का सहारा लिया जा सकता है। आलूबुखारा के फायदे शरीर में खून बढ़ाने और इसकी कार्यप्रणाली को सुधारने के लिए जाने जाते हैं। इसका नियमित सेवन कर आप एनीमिया के खतरे को टाल सकते हैं। नंबर टू, इस फल में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट मस्तिष्क कोशिकाओं और स्मृति यानी ब्रेन सेल्स एंड मेमोरी पर फ्री रेडिकल्स के हानिकारक प्रभावों को कम करने में मदद करते हैं। यदि आप अपनी याददाश्त को बढ़ाना चाहते हैं तो नियमित रूप से प्रतिदिन तीन से पाँच आलूबुखारा का सेवन करें। यह आपके मस्तिष्क को स्वस्थ बनाने के साथ साथ आपकी स्मरण शक्ति को भी बढ़ाने में प्रभावी रूप से कार्य करता है। नंबर थ्री, अध्ययनों से पता चलता है कि आलूबुखारा का सेवन करने से हड्डियों के स्वास्थ्य में वृद्धि होती है। विशेष रूप से महिलाओं में रजोनिवृत्ति यानी मेनोपॉजल के बाद इसमें उपस्थित फेनोलिक और फ्लेवोनोइड्स यौगिकों की अच्छी मात्रा हड्डी के नुकसान को कम करने में मदद करते हैं। आलूबुखारा हड्डियों के निर्माण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। सूखे आलूबुखारा हड्डियों के द्रव्यमान को बढ़ाने और ऑस्टियोपोरोसिस से बचाने में मदद करते हैं। नंबर फोर, दिल को स्वस्थ बनाए रखने के लिए आलूबुखारा के फायदे बहुत अधिक होते हैं। आलूबुखारा में एंटीऑक्सीडेंट गुण बहुत अधिक मात्रा में उपलब्ध रहते हैं, जो मुक्त कणों यानी फ्री रेडिकल्स से हमारे शरीर की रक्षा करने में मदद करते हैं। नियमित सेवन करने पर यह कोलेस्ट्रॉल ऑक्सीकरण को रोकते हैं, जो हृदय रोग, हृदय स्ट्रोक और उच्च कोलेस्ट्रॉल जैसी कई हृदय संबंधी बीमारियों का कारण बन सकती हैं।
आलूबुखारा में उपस्थित फाइबर कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करते हैं। आलूबुखारा में पोटेशियम, फ्लोराइड और लौह जैसे खनिज भी अच्छी मात्रा में होते हैं, जो शरीर में खून के निर्माण में सहायक होते हैं। पोटेशियम की अच्छी मात्रा दिल की धड़कन और रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद करता है। नंबर फाइव, फाइबर की अच्छी मात्रा होने के कारण आलूबुखारा आपके पेट की बहुत सी समस्याओं को कम करने में सहायक होता है। इसमें प्राकृतिक रूप से पेट साफ करने वाले यानी नेचुरल लैक्सेटिव गुण होते हैं। विशेष रूप से यह कब्ज की शिकायत को प्रभावी रूप से दूर कर सकता है। इसमें उपस्थित फाइबर सामग्री खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करते हैं। यह आपके पाचन स्वास्थ्य को बढ़ावा देकर आपको स्वस्थ और ऊर्जावान बनाने में सहायक होते हैं। यदि आप कब्ज की समस्या यानी कॉन्स्टिपेशन से परेशान हैं तो आलूबुखारा का उपभोग करें, यह आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। नंबर सिक्स, पुरुषों के यौन स्वास्थ्य को बढ़ाने के लिए आलूबुखारा का उपयोग किया जा सकता है। नियमित रूप से आलूबुखारा और एक चम्मच सौंफ के मिश्रण युक्त पानी का सेवन करने से यह पुरुषों में होने वाले वीर्य रिसाव यानी सेमेन लीकेज की समस्या से राहत प्रदान करता है। शुक्राणुओं की गुणवत्ता को सुधारने के लिए आप काले अखरोट या ब्लैक वॉलनट्स का भी उपयोग कर सकते हैं। नंबर सेवन, विटामिन ए और बीटा कैरोटीन की अच्छी मात्रा प्लम्स में मौजूद रहती है, जो अच्छी दृष्टि और श्लेष्म झिल्ली को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करते हैं। आलूबुखारा बढ़ती उम्र से संबंधित मैकुलर अपघटन यानी मैक्यूलर डिजनरेशन को रोकते हैं, जो बुजुर्ग व्यक्तियों में दृष्टि हानि का प्रमुख कारण होता है। आप अपनी आंखों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए विकल्प के तौर पर आलूबुखारा का फायदेमंद उपयोग कर सकते हैं। नंबर एट, एंटीऑक्सीडेंट की अच्छी मात्रा होने के कारण आलूबुखारा मुक्त कणों से त्वचा की रक्षा करता है और उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा करता है। इस फल में उपस्थित विटामिन ई, बीटा कैरोटीन और फैटी एसिड मुक्त कणों के हमलों से कोशिका झिल्ली यानी सेल मेम्ब्रेन्स की रक्षा करते हैं, जो शरीर के उम्र बढ़ाने वाले संकेतों को कम करने में सहायक होते हैं, जैसे कि झुर्रियां और लोच का नुकसान। यह मृत कोशिकाओं को हटाकर जीवित कोशिकाओं को स्वस्थ बनाते हैं, जो त्वचा की झुर्रियों और उम्र बढ़ने यानी एंटी एजिंग के अन्य संकेतों को कम करने में मदद करते हैं। नंबर नाइन, जब आप गर्भवती होती है तब आपके आहार में हर दिन फल का एक अच्छा हिस्सा शामिल होना चाहिए। मिश्रित फलों के बीच प्लम को जोड़ने के कई लाभ हैं। आलूबुखारा में अच्छी मात्रा में मैग्नीशियम होता है, जो आपकी मांसपेशियों को आराम दे सकता है। यह बदले में समय से पहले संकुचन और प्रसव से बचने में मदद कर सकता है। प्लम में विटामिन सी होता है, जो आपके आहार से लोहे के बेहतर अवशोषण के लिए महत्वपूर्ण है।
इसके अलावा आलूबुखारा प्रेगनेंसी के समय दस्त और मरोड़ को भी कम करने का कम करता है। नंबर टेन, यह विषाक्त पदार्थों को दूर करने और कब्ज या कॉन्स्टिपेशन की समस्या से निजात दिलाने में मदद करता है, जो स्वाभाविक रूप से वजन को कम करने में सहायक होता है। आलूबुखारा में एंटीऑक्सीडेंट और फाइबर अच्छी मात्रा में होते हैं, जो पाचन को स्वस्थ बनाते हैं और अच्छे चयापचय यानी मेटाबॉलिज्म में सहायक होते हैं। इस फल में साइट्रिक एसिड होता है, जो थकावट और ऐंठन को रोकता है। यह यकृत और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल यानी लिवर एंड गैस्ट्रोइंटेस्टिनल कार्य के स्वास्थ्य को भी बढ़ाता है। इस प्रकार आलूबुखारा का सेवन करने या इसका रस को नियमित रूप से सेवन करने पर यह आपके अतिरिक्त वजन को कम करने में मदद करता है। नंबर इलेवन, वसा की बहुत ही कम मात्रा आलूबुखारा में होती है। यदि आप आलूबुखारा का पूरा एक कप भी सेवन करते हैं तो इससे आपको ज़्यादा कैलोरी नहीं मिलती है। आलूबुखारा में विटामिन बी जैसे कि नियासिन और विटामिन बी छह होते हैं, जो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा को तोड़ने में मदद करते हैं। नंबर ट्वेल्व, ग्लाइसेमिक इंडेक्स की मात्रा आलूबुखारा में बहुत ही कम होती है, इसलिए इसका सेवन करने से रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित किया जा सकता है। यह टाइप टू मधुमेह के विकास के खतरे को कम करता है। आलूबुखारा में पाए जाने वाले फाइटोन्यूट्रिएंट्स आपके भोजन करने के बाद इंसुलिन स्पाइक को नियंत्रित करते हैं, जो रक्त में ग्लूकोज के स्तर को नियंत्रित करता है। इसलिए ऐसा माना जाता है कि मधुमेह रोगियों को अपने आहार में आलूबुखारा को शामिल करना चाहिए। दोस्तों, अब हम यह भी जान लेते हैं कि आलूबुखारा का उपयोग कैसे किया जाता है। आमतौर पर आलूबुखारा को सामान्य रूप से खाने के लिए फल के रूप में उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग कर आप विभिन्न प्रकार के व्यंजनों को बनाने और सजाने के लिए भी कर सकते हैं। इस फल का जूस भी निकाला जाता है। इस फल को आप सलाद के रूप में भी उपयोग कर सकते हैं। आलूबुखारा के सूखे फलों का उपयोग औषधीय प्रयोजनों के लिए किया जाता है। आलूबुखारा के लाभ या सेवन से जुड़े इस वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.